नमश्कर मैं हां डॉक्टर रोहीनी ठाकूर कंसल्टन डर्मेटोलोजिस्ट मनिपाल हॉस्पिटल पत्यालाविच आज असी गाल कर रहे हैं सेंसिटिव स्किन दे बारे आजकल बहुत सारे पेशिंट्स आके कंप्लेंड कर दे हन कि जिड़े भी स्किन केर प्रोड़क्स या क स्किन दे जलन खारिष रहन लग गया है उनादी स्किन परला नालोग खिची-खिची या रुखी-डुखी फील हूं दी है या फिर उनादी स्किन दे सोजश या लाली रहन लग गय यह इ सारे सिंटम्स जदों तुप विच जान्दे हन कई वार होर भी आग्रवेट हो जा है एलर्जी विच की हुंदा है कि साधी बॉडी दा इम्म्यून सिस्टम जड़ा है वो किसी पर्टिकुलर प्रॉडक्ट दे अगेंस्ट रियक्ट करन लाग जानता है ते उन्हों एक्सेप्ट नहीं करता है जिमें की बहुत कॉमनली आजकल हैर कलर तो एलर्जी डवेलप हो यूज कर रहे हैं जिमें की आओ पिछले 20 साल तो हैर कलर यूज कर रहे हुंदे हन पहला कोई सिम्टम्स नहीं हुंदे पर ग्राजूली उन्हों होली होली स्कैल्प विच थे फिर कई वर फेस थे तक कई वर होल बॉडी थे ही खारेश जलन या इस तरहां थे सिम्टम्स श डेवलप हुंदा है आजकल आसी देख देहां बड़ी कॉमनली फेस वाश्टिज विच या सिरम्स विच या कई क्रीम्स विच ग्लाइकॉलिक आसेड लाक्टेक आसेड वरके कंपाउंड सुन्दे हन एजडे कंपाउंड सुन्दे हन इना दी इन्हेरेंट प्रॉपटी ज कर देहां जिदे विच बिंजोयल पर ऑक्साइड या डापलीन हुंदी है या कुछ पेशेंट्स चाहियां वास्ते कोई क्रीम्स लगा रहे हुंदे हन उना विच स्टिरोइड हुंदे हन इस सारियां चीजां जडियां है यह हर किसी दी स्किन नो रियाक्ट करन लाग जान जडियां थे थर्ड काटेगरी ऑफ पेशेंट्स हुंदे हन जिनानु सिरफ सीजनल सिम्टम्स आंदे हन जिमें कि किसी पर्टिक्लर मौसम विच वी उनानु स्किन जड़ी है उना दी सेंस्टिव हंदी है इस विच एन्वार्मेंटल फैक्टरस या फिर फिजिकल फैक्ट करना है वैसे था तो अनू अपने डर्मेटोल्जिस नू गंसल्ट करना चाहिए है कि यो त्वाडी स्कीन नू प्रॉपर्ली एक्जामिन करके ओदा एक ट्रीट्मेंट प्लान फॉर्मूलेट करन ते कर विच तुसी की प्रिकॉस्टिंस कर सकते हो सब तो पहला था तुसी सा पानी नाल चिट्टे मारू क्योंकि जड़ा गरम पानी है वह भी तरह दा इरिटेंट होंता है ते फिर असी पेशेंट्स नू ग्रैजुली एक एक करके प्रॉड़क्स इंट्रड्यूस कराने हां सब तो इंपोर्टेंट जड़ा रोल होंदा है क्योंकि स्किंदा जड़ा मॉइस्ट्राइजर जड़ा आलकोहल जंदे हां या ऐसेडे कंपाउंड जंदे हां उसकिन नूं फर्दर इरिटेट कर देंदे हम तसी कहने हां कि हर दो दो या तिन-तिन कंटे अपने फेस नूं मॉइस्ट्राइज करो जेंटली लगाओ ते ग्राजुली इदनाल तवाड नेक्स प्रड़क्त इंडिट्डूस कर दे हां जिवें की नेक्स असी संस्क्रीन एडवाइस कर दे हां ते उदे विच भी मोस्त कॉमनली फिजिकल ब्लॉकर्ज इंट्रूस कराने हां पहला कोई भी जब जदो असी नमा प्रोड़क्त लगवाना है उन्हों पहला एक जदा इस दुरान पेशन्नों अड़ाइस कर दे हां कि अपने फेस नू और करके रखन बार तूप विच ते तूल मिटी तो अपनी स्किन नू बचा के रखन ते डाइट भी बहुत इंपोर्टेंट रोल है पेशन्नों अच्छी डाइट लाइन ले कांसल कर दे हां ते उन नू कहने हां कि अपनी वाटर इंटेक अच्छी रखो जे देनाल की त्वाडी स्किन जड़िये हो और हाइड्रेटेड रहे ते एंड विच मैं एही कहूंगी कि जे त्वाडी स्किन सेंस्टिव है ता अपने डर्मेटोल्जिस नू कंसल्ट करो सेल्फ ट्रीटमेंट ना क अपने स्पेशलिस नू कंसल्ट कर सकते हूं थैंक यू